अज इस खास रिपोर्ट में हम आप से रितु नंदा की बेटी नताशा नंदा पर चर्चा करने जा रही है जैसा कि आप सब जानते हैं मा का आचल जब बच्चों के सिर से उठता है ऐसा लगता है कि मानो अब जिन्दगी में कुछ बचा ही नहीं ऐसा लगता है कि मानो पूरी दुनिया उजड़ गई हो और फिलहाल ऐसा ही कुछ नताशा नंदा महसूस कर रही है नताशा अपनी मा रितुनंदा के पेहत करीब हमेशा से रही है वो रितुनंदा को पेहत प्यार करती थी रितु ने हमेशा अपनी बेटी नताशा को ये बताया है कि जितना हो सके अपने दम पर इस दुनिया को जीओ और मा की बात मानती हुई नताशा हमेशा से खुशमिजाजी के साथ अपनी जिन्दगी को जीती हुई नजर आई है नताशा नंदा पचास साल की हो चुकी है बीते साल 10 नवंबर को उन्होंने अपना पचासवा जन्म दिन पूरे परिवार के साथ जोरो शोरो से मनाया जिसकी तस्वीरों को आप इस वक्त हमारी रिपोर्ट में देख रही होंगे अपनी मा के बेहत करीब नताशा नंदा रही है लेकिन नताशा की जो तस्वीरे वाइरल हो रही है मा के निधन के बाद की वो दिल को छूलेने वाली है वो आँखों को नम कर देने वाली है बता दे आपको नताशा अपनी मा की ही तरह फिल्मी दुनिया से कोसो दूर रहने वाली है उन्होंने कभी फिल्मी दुनिया को अपना करियर बनाने के बारे में नहीं सोचा उन्होंने कभी फिल्मी दुनिया में किस्मत आजबाने के बारे में नहीं सोचा इन सबसे काफी दूर रहती हुई नताशा हमेशा से देखी गई है शौक और लाइपस्टाइल के बारे में बात करें तो नताशा का लाइपस्टाइल बिलकुल उनकी ममी रितुनन्दा की तरहा रहा है जिस सरह से रितु जमीन से जुड़ी हुई हमेशा रही है ऐसा ही वहवार नताशा का रहा है नेक्स्ट टुनाई निउस से मेगा की रिपोर्ट